Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एमसीसी ने eligible candidate की लिस्ट पब्लिश कर दी है। इसकी website mcc.nic.in पर जैसे ही हम visit करते हैं, डाउनलोड सेक्शन में ये लिस्ट हमें मिल जाएगी। तो आप अपना नाम चेक कर लें इस लिस्ट में। इसमें सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो लिस्ट दी गई है open seat stray vacancy round के लिए नीचे ही नीचे लिखा है इसमें, तो इस पर क्लिक करके देखते हैं तो deemed university, AIIMS, BHU, JIPMER open, Jamia dental, central university जैसे वीएमएमसी है, इसके बाद में ईएसआईसी डेंटल है, आरएमएल है, इन सब के लिए ये लिस्ट कंबाइंड पब्लिश की है ओपन के लिए। तो इसमें जो टोटल कैंडिडेट हैं वो one lakh five thousand seven hundred eighty candidate की ये लिस्ट है। तो आप भी stray vacancy round में इन इंस्टीट्यूट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो इस लिस्ट में अपना नाम चेक कर लें। इसके बाद दूसरी लिस्ट है वो डी यू सी डब्ल्यू की है, इसमें टोटल 5721 कैंडिडेट्स हैं। इसके बाद जो है एम यू की लिस्ट है, इसमें टोटल 3148 कैंडिडेट हैं। तो इस प्रकार से ई एस आई सी की भी लिस्ट दी हुई है, E S I C I P quota के eligible candidate की लिस्ट दी गई है। तो इस प्रकार से आप इसमें लिस्ट चेक कर सकते हैं। इसके अलावा कौन-कौन से इंस्टीट्यूट में कितनी कितनी सीटें वैकेंट हैं उसकी भी लिस्ट पहले पब्लिश की जा चुकी है। तो आप इसमें देख लें कि कौन से इंस्टीट्यूट में कितनी सीटें वैकेंट हैं और आपको कौन से इंस्टीट्यूट में पार्टिसिपेट करना चाहिए। मैं आपको फिर से बता देता हूं, अगर आप एम्स में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो 12 तारीख को सुबह 9 बजे एम्स दिल्ली में आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ में प्रेजेंट रहना होगा। इसके बाद में अगर आप बीएचयू में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो बीएचयू जाना होगा। इसके बाद एएमयू खुद काउंसलिंग करवाएगा, एएमयू के लिए करवाना चाहते हैं तो एएमयू जाना होगा और दिल्ली की कंडीशन में डीयू करवाता है ये। इसके बाद में अगर आप डीम्ड यूनिवर्सिटी में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो रिस्पेक्टिव डीम्ड यूनिवर्सिटी में आपको वहां प्रेजेंट होना होगा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ में, जिस डीम्ड यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेना चाहते हैं। मैं आपको यहाँ बता दूं कि डीम्ड की कंडीशन में आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। काफ़ी डीम्ड ने रजिस्ट्रेशन ओपन भी कर दिए हैं, तो वहाँ पर उनकी साइट पर जाकर के आपको डीम्ड के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। अब इसमें आप जिस भी इंस्टीट्यूट के लिए पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उसमें आपको रजिस्ट्रेशन स्लिप की आवश्यकता होगी। मैंने कल भी वीडियो बना के बताया था कि रजिस्ट्रेशन स्लिप कैसे आपने डाउनलोड करना है। अगर फिर भी मैं आपको बता देता हूं, यहाँ प्रिंट रजिस्ट्रेशन डिटेल्स का भी इन्होंने ऑप्शन दे दिया है। तो आप एमसीसी की वेबसाइट पर जाके कैंडिडेट लॉगिन करेंगे तो कैंडिडेट डिटेल्स में आपको प्रिंट रजिस्ट्रेशन डिटेल का ऑप्शन मिलेगा। वहां से ये रजिस्ट्रेशन डिटेल आप प्रिंट करके इसको साथ लेकर जाएं, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ में, ये जरूरी है। इसके बाद में इसमें एक ऑप्शन दे रखा है, एम्स के जो डॉक्यूमेंट्स दे रखे हैं उसमें रिजल्ट नोटिफिकेशन दे रखा है, तो आपको रिजल्ट की कॉपी लेके जानी है। उसमें आपका ऊपर रिजल्ट है, नीचे नोटिफिकेशन है, तो इस प्रकार से आपको रिजल्ट की कॉपी ही लेके जानी है। उसमें रैंक कार्ड लिखा है, वो आपका रिजल्ट और रैंक लेटर दोनों उसमें शामिल हो जाएंगे। तो इस प्रकार से आप ये ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जा सकते हैं। तो ये जानकारी थी stray vacancy round के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।